Good evening to all of you, welcome to the New Lakshya Academy. और आज जो है हम लोग CTET का एग्जाम सोल्व करने वाले हैं। कौन सा एग्जाम सोल्व करेंगे भाई? CTET का। CTET वाले बच्चों जरूर इस क्लास को देखना। CTET का हम एग्जाम सोल्व करने वाले हैं आज। और ये 2011 वाला जो हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम जो है 2011 वाले आज लगाएंगे। और इसमें जो है इंग्लिश वाला सेक्शन, कौन सा सेक्शन? इंग्लिश का सेक्शन जो है आज मैं आप लोगों को कराने वाला हूं। ठीक है, आपका अपने चैनल New Lakshya Academy पे बहुत बहुत स्वागत है। और भाई फटाफट जो है जुड़ जाओ और अपना जो CTET 2011 वाला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसको जो है सोल्व करते हैं। शुरू करें? अगर सभी रेडी हो तो शुरू करें भाई। चलो शुरू करते हैं, आ जाओ फटाफट। तो अब इसमें जो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 121 से लेके 121 से लेके कहां तक है, 150 तक है। तो 30 क्वेश्चन जैसा हम लोगों को पता है, कितने क्वेश्चंस आते हैं हमारे इंग्लिश के? 30 क्वेश्चंस आते हैं। 30 क्वेश्चंस हमारे इंग्लिश के आते हैं। 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हमारे पेपर 1 में। पेपर 1 का जो है प्रीवियस ईयर सेट है ये पेपर 1 का, याद रखना CTET वालों बच्चे। 2024 जनवरी I guess 21 या 22 जनवरी को आप लोगों का पेपर है, तो बहुत अच्छे से अपनी जो है तैयारी को मजबूत तरीके से बनाए रखो। 30 क्वेश्चन है इंग्लिश के और मैं लगातार सेशंस लेता रहूंगा। आपका जब तक एग्जाम आएगा, जब तक काफी सारे प्रीवियस ईयर जो अब तक हुए हैं सारे के सारे सॉल्व कराना मेरी जिम्मेदारी है, लक्ष्य एकेडमी की जिम्मेदारी है। हम लोग आपको सॉल्व करवाएंगे। और इंग्लिश में तो भाई 30 में से 30 आने चाहिए, इंग्लिश में 30 में से 30 आने चाहिए। इतना आसान, बेहद आसान पेपर जो है CTET में पूछा जाता है। चलो अब बिना बातचीत किए अपना सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बनता है? फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा भाई पैसेज के ऊपर। बहुत सारे बच्चों की गड़बड़ रहती है कि बहुत सारे बच्चों को जो है पैसेज में दिक्कत आती है। ठीक है, तो directions 121 to 126, read the passage given below and answer the questions. कह रहा है कि पैसेज पढ़ो और उस पैसेज को पढ़ के उसका आंसर करने की कोशिश करो। उसका क्या करो, आंसर करने की कोशिश करो। And that followed by the selecting the most appropriate option. चलो अब फटाफट से पढ़ना शुरू करते हैं। तो क्या क्या बोल रहा है वो, कह रहा है this was one of the old man's pet schemes, this was one of the old man's pet schemes and one and one about which he would brook no interference. Brook means होता है टोलरेट करना। ब्रूक मीन्स क्या होता है, वर्ब। अगर हम वर्ब में बात करें, अगर हम एज अ वर्ब बात करें ब्रूक की, एज अ वर्ब अगर हम बात करें ब्रूक के बारे में, तो ब्रूक का मीन्स होता है टोलरेट करना। क्या करना, टोलरेट करना। और अगर हम ब्रूक को एज अ नाउन की बात करें, थोड़ा सा इसको क्लियर लिखते हैं भाई, बच्चों को क्लियर समझ समझ में आना चाहिए। ब्रूक की अगर हम मैं बात करूं एज अ वर्ब, तो इसका मतलब होता है टोलरेट करना।
और अगर एज अ नाउन मैं इसकी बात करूं तो इसका मतलब होता है स्ट्रीम, धारा, एक छोटी धाराएं, उसे बोलते हैं ब्रूक। यहाँ पे क्या है, old man's pet schemes. Pet schemes होता है बेहद अच्छी स्कीम्स, बढ़िया स्कीम्स से बोलते हैं, बेहद अच्छी स्कीम्स या बढ़िया स्कीम्स। तो कह रहा है this was one of the old man's pet schemes and one about which he would brook no interference. Each child would review the events of his school week in his own words, in his own way. He was free to comment. He was con he was free to comment child. He was free to comment, to criticize, to agree or disagree with any person, subject or method, as long as it was in some way associated with the school. No one and nothing was scared, uh, sacred from the headmaster down, and the child moreover was safe from any form of reprisal. Reprisal का मतलब क्या होता है भाई? पनिशमेंट्स। जो कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उनके बारे में मैं अपने आप ही आप लोगों को बताता चलूंगा। रेप्रिजल होता है पनिशमेंट। ये एक ओल्ड आदमी है जिसने जो एक पेट स्कीम दी है लोग बच्चों के लिए, जिसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, टीचर्स को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, हेडमास्टर्स को बेनिफिट होने वाला है, और जो टीचिंग प्रोसेस है और बच्चों का लर्निंग प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ होने वाला है। और बच्चों को जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसमें क्या मिलने वाली है, फ्रीडम मिलने वाली है, ताकि बच्चे किसी आ, आपस में एक दूसरे के पॉइंट से अग्री डिसअग्री कर सकें और जो है वो अच्छे से जो है सीख सकें। नेक्स्ट बात आती है, look at this way mister Florian sorry Florian had said it is of advantage to both pupil and teacher. Florian ने जो पेट स्कीम दी है वो कैसी है, बहुत एडवांटेज्ड है, मतलब कि बहुत ज्यादा अच्छी है किसके लिए, प्यूपिल्स, प्यूपिल होता है स्टूडेंट्स के लिए भी और टीचर्स के लिए भी। If a child wants to write about something which matters to him, अगर कोई बच्चा अपने आ, कुछ लिखना चाहता है जो चीजें उसे मैटर करती हैं, जो चीजें उसे डिफिकल्टी मतलब फेस करता है बच्चा अपने स्कूल में या क्लासरूम में, तो उनके बारे में लिख सकता है। He will take some pains to set it down as carefully and with as much details as possible. That must in some way improve his written English in terms of spelling. और अगर बच्चा इस तरीके से चीजें लिखता है तो उसकी कहीं ना कहीं रिटन इंग्लिश भी जो है इंप्रूव होती है, spelling in terms of spelling में भी, कंस्ट्रक्शन वाइज भी उसकी इंग्लिश इंप्रूव होती है, एंड स्टाइल भी उसका जो है रिटन स्टाइल भी इंप्रूव होता है। Week by week we are able through this reviews, और धीरे धीरे जो है हम वीक बाय वीक हम जो है इन चीजों के ऊपर रिव्यू कर सकते हैं। To follow and observe his progress, और हम जो है बच्चे के ऊपर इस तरीके से नजर भी रख सकते हैं और हम उसके जो है प्रोग्रेस को भी क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। एज फॉर द टीचर्स, और टीचर्स के लिए स्कीम कितनी अच्छी है, we soon get a pretty good idea what the children think of us. हमें जल्दी ये बात पता लग जाता है टीचर्स को पेट स्कीम्स के थ्रू कि बच्चे हमारे बारे में क्या सोचते हैं, and whether or not we are getting close to them. और इससे जो हम लोगों को बच्चे, बच्चों के बच्चों से के जो है क्लोज आने का मौका मिलता है। It may sometimes be rather deflating to discover that that a well prepared lesson did not really excite.
और परंतु कभी कभार हमारे को जो है इसमें ये हमारे लिए कैसा भी रहता है, डिफ्लेक्टिंग रहता है। कैसा रहता है, डिफ्लेक्टिंग रहता है कि भाई जिसमें हमें पता लगता है कि हमारा ये नेगेटिव पॉइंट था जो हमने लेसन प्लान किया था, परंतु वो इतना अच्छा नहीं गया जिस तरीके से हमने प्लान किया गया था। तो Johnny Smith's interest but after all the lessons was intended to benefit Johnny Smith not his teacher. और जो भी टीचर <coughs> क्या नाम है, जो जॉनी स्मिथ है का जो इंटरेस्ट है, जो लेसन प्लान ट्राई किया गया था वो जॉनी स्मिथ के लिए तो बेटर रहा, परंतु उसके टीचर के लिए इतना ज्यादा एक्साइटमेंट भरा वो बात नहीं रही। तो ये था हमारा सामने आप लोगों के सामने पैराग्राफ। अब देखो पैराग्राफ्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि बच्चे कहते हैं सर पैराग्राफ को कैसे सोल्व किया जाए, किस तरीके से हम उनको जो है पढ़ें, किस तरीके से उनको समझें। तो मैं भाई हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ, जब तक आपके अंदर रीडिंग हैबिट डेवलप नहीं होगी, कौन सी हैबिट डेवलप नहीं होगी, रीडिंग हैबिट, क्योंकि हम यहाँ पे पैराग्राफ कितने सोल्व करवाएंगे, अगर हम सौ सोल्व करवाएंगे, मान के चलो वहां पे कोई और पैराग्राफ आ गया, ऐसा कभी नहीं होता कि कोई टीचर ने आपको पैराग्राफ सोल्व कराया और वही पैराग्राफ आए, कभी भी नहीं होगा। तो याद रखो रीडिंग हैबिट डेवलप करो, बाकी आप मेरे साथ पढ़ते चले जाओ, मैं आपको बताता रहूंगा कि भाई कैसे कैसे हमको जो है पैराग्राफ को सॉल्व करना है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बनता है ये वाला, the scheme according to the old man was useful because, जो स्कीम थी, कौन सी स्कीम थी, ओल्ड मैन ने क्या कौन सी स्कीम दी थी, पेट स्कीम दी थी। तो पेट स्कीम कह रहा है according to the old man, old man के अकॉर्डिंग जो पेट स्कीम थी वो यूजफुल थी। वो यूजफुल किस लिए थी बताओ, किस वजह से यूजफुल थी वो स्कीम? क्या वो scheme it was excellent feedback for the teacher, principal and school, या फिर ही वॉज स्लाइटली एसेंट्रिक। यहाँ पे बात हो रही है स्कीम की और यहाँ दिया हुआ ही, यहाँ पे बात हो रही है स्कीम के लिए और स्कीम यूजफुल थी, तो यहाँ पे बात दी हुई ही की, तो यहाँ पे तो इंसान की बात कर दी है तो गलत हो गया। It was meant to humiliate the teacher, क्या उसने कोई ऐसी स्कीम बनाई थी जिससे वो टीचर को ह्यूमिलेट कर सके, टीचर की बेइज्जती कर सके? नहीं, गलत ऑप्शन गलत। फिर आ गया it was meant to give power to the teacher, क्या उसने इस तरीके की कोई स्कीम बनाई थी जो सिर्फ टीचर को पावर देती है? नहीं। क्यों? क्योंकि उसने बीच में खुद कहा था कि स्कीम में कि इससे ये जो स्कीम है ये बच्चे को भी बराबर की पावर देती है बताने के लिए टीचर को कि हाँ भाई मुझे आपके लेसन में ये चीज़ अच्छी लगी और ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, ये हमने जो है अभी पैसेज में पढ़ा था। तो ये बात भी हमारी क्या होगी, गलत। तो हमारा ऑप्शन क्या बनता है, ए ऑप्शन हमारा करेक्ट बनता है। क्या आंसर बनेगा हमारा, it was an excellent feedback. ये स्कीम किस लिए अच्छी थी, यूजफुल क्यों थी? क्योंकि इस स्कीम में जो है फीडबैक ऑप्शन था। कैसा ऑप्शन था? फीडबैक, कि हमने बच्चे को पढ़ाया उसके बाद बच्चा हमें क्या दे सके, फीडबैक दे सके कि सर हाँ ये आपने जो पढ़ाया वो अच्छा था या बुरा था, फॉर the teacher. और ये किसके लिए बेनिफिट रहेगी, टीचर के लिए भी, स्टूडेंट के लिए भी, प्रिंसिपल के लिए भी और स्कूल के लिए भी रहेगी। तो इसी वजह से स्कीम को क्या माना गया है, एक्सीलेंट स्कीम माना गया है। कौन सी स्कीम को, पेट स्कीम को। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो है बच्चे के पास पूरा पूरा अधिकार है कि वो डिसअग्री अग्री कर सकता है, क्रिटिसाइज कर सकता है, अपने मैटर्स को, अब जो बातें उसको नहीं समझ में आती उनके ऊपर फीडबैक दे सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्लियर। चलो नेक्स्ट आ गया हमारे सामने एक ए दस सेकंड का समय आप लोगों को दिया जाएगा। हर क्वेश्चन में मैं दस सेकंड या पांच सेकंड का समय दूंगा।
और सो डेट आप भी उसका आंसर खुद से भी सोच सको। सर नेक्स्ट आ गया pet schemes in line one refers to. Pet scheme, uh, schemes जो है, जो वर्ड दिया गया है पेट स्कीम्स, उसका क्या मतलब है जो पैराग्राफ की फर्स्ट लाइन में रेफर की गई है, बताओ क्या मतलब है उस बात का। दस सेकंड का समय है आप लोगों के पास, क्विकली बताओ। पेट स्कीम रेफर्स टू किस चीज को रेफर करती है? क्या वो a student is fond of, क्या वो स्टूडेंट के बारे में बात करती है कि स्टूडेंट एक बहुत शौकीन है? नहीं। Pet scheme of formula he had discovered, क्या उसने कोई पेट स्कीम का फॉर्मूला डिस्कवर किया था, खोजा था? नहीं। ही हैड, हमें पता ही नहीं कौन ही, तो यहाँ पे ये भी गलत। क्या एक पेट स्कीम एक पेट एनिमल है? नहीं, ये तो ऑप्शन वैसे ही गलत हो गया। तो पेट स्कीम क्या थी? एक मेथड था। क्या था? एक मेथड था, टीचिंग लर्निंग मेथड था। ही हैज एडवोकेटेड, जो क्या है उस ओल्ड मैन ने एडवोकेट किया था। एडवोकेट मतलब कि जिसका उसने जो है उस पेट स्कीम के बारे में, जिसको, अ, जैसे बोल सकते हैं पेट स्कीम के बारे में उसने एडवोकेट किया था। एडवोकेट मतलब उसका जो है उसने पेट स्कीम को अप्रिशिएट किया था कि ये अगर हम स्कीम लगाएंगे, ये अगर हम स्कीम अप्लाई करेंगे बच्चों के ऊपर तो उनकी लर्निंग जो है प्रोसेस बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, हमें फीडबैक मिलेगा और टीचर्स को भी पता लगेगा कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो बच्चों तक सही डिलीवर हुआ या नहीं हुआ। तो ये क्या था, एक मेथड था जो किसने एडवोकेट किया था, ओल्ड मैन ने एडवोकेट किया था। नेक्स्ट आ गया, आ, इसका ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, डी। क्या बनेगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर 123, the old man refers to. ये ओल्ड मैन कौन था बताओ फटाफट, ये ओल्ड मैन कौन था? 123, 10 सेकंड का समय है। चलो डन, बात करते हैं। तो ओल्ड मैन कौन था भाई? ये ओल्ड मैन था the headmaster called mister Florian. Mister Florian ही कौन था भाई? ओल्ड मैन था। देखो वो कोई स्टूडेंट तो था नहीं, स्टूडेंट कैसे पेट स्कीम दे देगा? टीचर ऑफ द स्कूल नहीं, वो हेडमास्टर था और वो पेरेंट भी नहीं था स्कूल का। तो ये तो तीनों बात हो गई गलत। और वो क्या था, एक हेडमास्टर था। मिस्टर फ्लोरिन कौन थे? हेडमास्टर थे। देखो यहाँ पे दिया भी हुआ है, यहाँ कहीं दिया भी हुआ था इसमें। अगर कैसे कुछ बच्चों को लगता है सर ये तो आंसर ही नहीं था, यहाँ पे ये हेडमास्टर की बात देखो, look at this way mister Florin had said, mister Florin ने बात कही थी। तो किसकी ये जो, जो ओल्ड मैन के बारे में यहाँ बा, बात की गई है और उसकी स्कीम के बारे में उसका नाम दिया गया है मिस्टर फ्लोरिन। तो वो कौन थे यहाँ पे? हेडमास्टर थे, याद रखना। नेक्स्ट आ गया आप लोगों के सामने, नेक्स्ट आ गया 124 नंबर क्वेश्चन। हाँ पढ़ो, the advantages of the scheme were many. जो स्कीम उन्होंने दी थी वो बहुत सारी उसकी जो है काफी सारे क्या थे, एडवांटेजेस थे। पिक आउट द डिसएडवांटेज, उसकी डिसएडवांटेज भी बताओ, मतलब कि जैसे पॉजिटिव पॉइंट तो बहुत सारे थे उसके बारे में, पर उसका नेगेटिव पॉइंट भी बताओ कि नेगेटिव पॉइंट क्या है, उसका क्या है नेगेटिव पॉइंट क्या है, जल्दी बताओ फटाफट। नेगेटिव पॉइंट क्विकली।
चलो एनीबॉडी क्विकली नेगेटिव पॉइंट, चलो शुरू करते हैं। तो कहता है उसके एडवांटेजेस तो हमने बहुत सारे पढ़ लिए, पर उसका नेगेटिव पॉइंट क्या था? नेगेटिव पॉइंट क्या था उसका? <clears throat> नेगेटिव क्या इफेक्टिव फीडबैक देना उसका नेगेटिव पॉइंट होगा? अच्छा फीडबैक देना नेगेटिव पॉइंट है? नहीं, तो ये तो गलत हो गया। क्या अच्छी अगर हैंडराइटिंग स्किल्स हो जाएंगी उससे तो ये नेगेटिव बात हुई? नहीं, हमें तो नेगेटिव बात ढूंढनी है। क्या वो कह रहा है diagnostic and remedial for the student and teacher, अगर टीचर किसी बच्चे की गलती को पकड़ ले और उस बात को समझा सके, उसके जो उसके ऊपर रेमेडियल टीचिंग दे सके, क्या ये बात नेगेटिव है? नहीं, आप कहोगे सर ये तो बहुत पॉजिटिव बात है, अच्छी बात है। तो ऑप्शन बना क्या? ए। आपको ऑप्शन किलिंग आनी चाहिए। ऑप्शन किलिंग होती है कि कौन सा आंसर नहीं हो सकता। बहुत बार बच्चे क्या करते हैं, उसी क्वेश्चन के उसी आंसर के पीछे लगे रहते हैं कि कौन सा आंसर बनेगा, कौन सा आंसर बनेगा। अरे मैं ये कहता हूँ आप ये देखो पहले कौन सा आंसर नहीं बनेगा, जो नहीं बनेगा वो तो काटो, उसके बाद सीधा सीधा आंसर करो। तो क्या बनेगा? Sometimes deflecting, uh, deflating to the teacher's ego. क्या था उसका नेगेटिव पॉइंट? उसने बताया भी था कि समटाइम्स ये क्या करती है, डिफ्लेट करती है टीचर की ईगो को, कि भाई जो टीचर ने इतने अच्छे से वेल प्रिपेयर लेसन प्लान किया है, देखो मैंने बताया भी था वहां पे, ये देख लो यहाँ पे मैंने बताया भी था। पहले तो इसका आंसर सुनो कि इसे जो है कभी कभार क्या करती है स्कीम, टीचर की ईगो को डिफ्लेट करती है कि भाई टीचर ने बहुत अच्छा कोई लेसन प्लान बना के दिया और उसके बाद बच्चा उसमें टीचर को क्रिटिसाइज कर रहा है, उसकी बात से डिसएग्री कर रहा है, या फिर बच्चा उसमें बता रहा है कि, अ, जो है ये चीजें मेरे को नहीं समझ में आ रही, तो हो सकता है किसी टीचर को जो है वो चीजें क्या कर जाए, ईगो कर जाए कि उसने इतनी एक्साइट से उस बात को किया था। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, बी प्रैक्टिकल, ऐसा किसी टीचर को नहीं लगता, बट अकॉर्डिंग टू पैराग्राफ हमें आंसर करना होता है, ठीक है। हमें इसका ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ए 124 का। और अगर आपको ये बात पैराग्राफ में देखनी है तो ये देखो पैराग्राफ में ये बात लिखी गई थी, सिंपल स्पष्ट, फिर वरना देखो ये रहा, यहाँ पे क्या था, इट मे, मतलब ये idea, it may sometimes be rather deflating to the to discover that a well prepared lesson did not rely excite Johnny Smith's interest, but after all the lesson was intended to benefit Johnny Smith, not his teacher, not his teacher. मतलब टीचर की जो है ईगो को वो बात शायद से अच्छी पसंद ना आए, या टीचर के लिए वो चीज इतनी डिसएडवांटेज नहीं है। अ, ये वाला क्वेश्चन हो गया हमारा 124, डबल दो बार आ गया है। 125 नंबर क्वेश्चन देखो, 125 नंबर बताओ, इसमें सैकर्ड वर्ड दिया हुआ है, एक सैकर्ड वर्ड 125 में, सैकर्ड वर्ड का मतलब बताओ। वो कहता है sacred in the context of the headmaster means, sacred in the context, context में जो सैकर्ड का मतलब दिया हुआ है हेडमास्टर का मींस, उसका क्या मतलब है बताओ फटाफट।
चलो टाइम ओवर। देखो क्या सैकर्ड का मतलब यहाँ पे ये है, क्या वो टीचर ये बोलना चाहता था मैं बहुत पवित्र आदमी हूँ? क्या टीचर ये बोलना चाहता था मैं बहुत पवित्र आदमी हूँ? नहीं, तो ये तो गलत ऑप्शन हो गया। He was a holy man, ये तो बनेगा ही नहीं। दूसरा, that he was the powerful head of the school, क्या वो स्कीम से पावरफुल बनना चाहता था? नहीं, पावरफुल वाली तो कोई बात ही नहीं हुई थी, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। क्या उसने कोई सी nature of all life, nature के बारे में बात हुई नहीं, लाइफ के नेचर के बारे में बातें हुई नहीं, ये तो वैसे ही गलत हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा ऑप्शन नंबर बचा क्या? ऑप्शन नंबर ए। क्या ऑप्शन नंबर बचा? A. Sacred in the context of headmaster means, मतलब that even he was not about the scheme he advocated for students. इसका मतलब था यहाँ पे सैकर्ड का, टीचर ने कहा था कि जो स्कीम है ये कैसी है, सैकर्ड है, मतलब कि जो ये स्कीम मैंने बनाई है ना, मतलब टीचर ने कहा कि अगर उसने हेडमास्टर ने, फ्लोरियन ने कहा कि जो स्कीम मैंने बनाई है तो मैं भी इस स्कीम का उल्लंघन नहीं कर सकता, मैं भी इस स्कीम के ओपोज नहीं जा सकता। ऐसा नहीं है कि मैंने ये स्कीम बना दी तो ये स्कीम मेरे ऊपर अप्लाई नहीं होगी। वो फ्लोरिन ने कहा कि स्कीम मेरे ऊपर भी अप्लाई होगी, ये इतनी सैकर्ड स्कीम है कि that even he was not above the scheme, कि वो भी खुद उसको अपने आप को भी उस स्कीम से ऊपर नहीं मानता। जैसे होता है ना बहुत बार, मान के चलो हमने कोई स्कीम दी, हमने कोई बात बताई किसी को, और बाद में जब वो बात हमारे ऊपर ही अप्लाई होती है तो हम कहते हैं अरे भाई मैंने तो बताई थी, मेरे लिए ये बात नहीं है लागू, है ना, मैं तो इससे ऊपर हूँ, तो हम कोई फॉर्मूला दे देते हैं। तो इस तरीके से तो वो कहता है कि इतनी सैकर्ड है कि वो मैं आ, मतलब कि he was not about the scheme, कि मैं भी स्कीम से ऊपर नहीं हूँ, अगर मैंने भी कोई लेसन प्लान प्रिपेयर किया और उसमें भी कोई गड़बड़ है तो वो भी बच्चे मुझे जो है डायरेक्टली आके बताएं, तो मैं भी इससे ऊपर नहीं हूँ। तो उसने अपनी स्कीम को इतना अच्छा बताया और ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। नेक्स्ट आओ, ब्रूक, इसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था ब्रूक का मीन्स क्या होता है। जिन बच्चों ने क्लास को ध्यान से अटेंड किया होगा वो फटाक से इसका आंसर कर देंगे, और जिन्होंने ध्यान से नहीं अटेंड किया होगा बताओ। Brook as a verb means to tolerate, brook का मतलब होता है, जब ब्रूक को हम वर्ब की तरह यूज करते हैं तो मतलब होता है उसका टॉलरेट, पैराग्राफ वन में दिया गया है। बट एज अ नाउन इसका क्या मतलब होता है? कहता है ब्रूक का एज अ नाउन क्या मतलब होता है जब हम नाउन के फॉर्म में इसे यूज करते हैं। चलो दस सेकंड का समय आपके पास, अगेन मैंने बताया भी था ये वाला क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन मैंने बताया भी था। चलो टाइम खत्म। टॉलरेंस तो होगा नहीं भाई, अलाउ भी नहीं होगा, सफर भी नहीं होगा, तो क्या होगा? स्ट्रीम। क्या होगा? स्ट्रीम। ब्रूक का मीन्स क्या होता है भाई? स्ट्रीम। जानबूझ के टॉलरेंस आंसर में दिया हुआ है, बच्चे इसको टॉलरेंस लगा देंगे, पर ब्रूक का नाउन की फॉर्म में स्ट्रीम मतलब होता है छोटी जलधारा। ये वोकैब का पार्ट था, इसमें इसमें कोई समझाने वाली बात नहीं थी। नेक्स्ट एक और पैराग्राफ आ गया 127 से लेके 135 नंबर तक। थोड़ा सा जूम करूंगा सो that आप लोगों को इसको क्लियर देख सको। अभी है स्पेस, है ना, थोड़ा सा स्पेस हो रहा है।
बिल्कुल हल्का स्पेस और है हमारे पास, बस बस बस, है ना, इतना स्पेस हम ले सकते हैं। चलो 127 से लेके 135 नंबर तक क्वेश्चंस हैं। पैसेज पढ़ना है आपको और उसके आंसर करने हैं। पैसेज मैं पढ़ाता हूँ, देखो पैसेज पढ़ते हैं, इसमें बोल रहा है, क्या रहा है कि करुणा वर्मा इज बिविल्डर्ड। बिविल्डर्ड होता है कंफ्यूज हो जाना, क्या हो जाना, कंफ्यूज हो जाना, परेशान हो जाना, हड़बड़ा जाना। तो करुणा वर्मा एक लड़की है जो बिविल्डर्ड हो गई है, कंफ्यूज हो गई है, हड़बड़ा गई है। वो क्या कहती है, I don't know how she did it, मुझे नहीं पता कि उसने कैसे कहा। She says about her mother, वो अपनी माँ के बारे में करती है बात कि मुझे नहीं पता, बिविल्डर्ड कंफ्यूज होकर कि मेरी माँ ने ये सब कैसे किया, क्या सब। अब देखते हैं आगे, रेनू चोपड़ा, उसकी माँ का क्या नाम है, Renu Chopra. Karuna's childhood memories are of her father leaving late for office so that by then. Karuna की जो चाइल्डहुड की जो मेमोरीज है वो क्या है कि उसके पिताजी जो है लेट टाइम ऑफिस से घर आते हैं, so that by then her mother would be back from work, उसकी मम्मी भी जब तक जो है काम से वापस आ चुकी होती है वर्क से। Of her parents working in sync to make sure the kids were well taken care of, उसके माता पिता दोनों जो है एक साथ काम करते हैं, sync, working in sync to make sure, दोनों जो है एक साथ काम करते हैं मिलके, ये बात श्योर करने के लिए the kids were well taken care of, ताकि जो उनके उनके बच्चों की टेक केयर जो है बहुत अच्छे से हो सके, दोनों जो है मिल बांट के काम को करते हैं। Of her mother handling kitchen and classroom with ease, उनकी माँ के लिए किचन को हैंडल करना और क्लासरूम को एक साथ हैंडल करना क्या है, बहुत ईजी काम था। When her own daughter was born, अब करुणा अपनी बात पे आती है, वो सोचती है जब उसकी खुद की बच्ची पैदा हुई या करुणा को खुद जो है जब उसने खुद एक डॉटर को जन्म दिया, तो करुणा कहती है अपने अपने बेटी की तरफ देखते हुए बस सोचती है कि मेरी माँ ने कैसे मैनेज किया होगा जब हम लोग छोटे रहे होंगे। वो ये बात सोचती है कि मेरे मम्मी पापा दोनों जो है वर्किंग थे और मेरी मम्मी ने कैसे मैनेज किया होगा। करुणा अपनी माँ के बारे में सोचती है। अब बात आती है करुणा अपने जीवन पे। व्हेन हर ओन डॉटर, जब करुणा की खुद की डॉटर जो है पैदा हुई, daughter, Karuna too wanted to the balancing act. वो करुणा भी कैसा एक्ट चाहती थी, बैलेंसिंग एक्ट। बैलेंसिंग एक्ट क्या होता है, सुन लो ध्यान से। बैलेंसिंग एक्ट होता है कि आप काम भी करते रहो और अपने बच्चों की भी अच्छे से टेक केयर करते रहो, दोनों चीजों को बैलेंस में लेके चलना। उसको कैसे एक्ट करने थे, बैलेंसिंग एक्ट करने थे, बिना जॉब को क्विट करे। But it did not turn out to be as easy as it seemed, परंतु इतना भी इजी नहीं था जितना ये सीम मतलब लग रहा था। बैलेंसिंग एक्ट उसको शुरू में लगा के बैलेंसिंग एक्ट करना बहुत आसान है। बैलेंसिंग एक्ट मतलब क्या होता है, कुछ बच्चों को बता दूं मैं क्योंकि आगे जाके क्वेश्चन भी आएगा। बैलेंसिंग एक्ट होता है कि बिना अपने काम को छोड़े, बिना मतलब अपनी जॉब को क्विट करे, अपने बच्चों को और अपने काम को दोनों को बहुत स्मूथली चलाना, उन दोनों का मैनेज करना, उसे बोलते हैं बैलेंसिंग एक्ट। ये बात याद रखना। तो कहता है <clears throat> but it did not turn out to be as easy, ये इतना ईजी नहीं था जितना लग रहा था। आगे से वो बोलती है <clears throat> फॉर स्टार्टर्स, शुरुआत में her parents era was different from hers. फिर वो सोचते हैं कि मेरे पेरेंट्स का जो एरा था, समय था, वो बहुत अलग था मेरे से। As she was living with her husband in Andheri <clears throat> Mumbai, वो किसके साथ रह रही थी, अंधेरी में रह रही थी अपनी अपने हस्बैंड के साथ। Away from their families, away from their families, अपने माता पिता से दूर। मतलब वो लड़की जो है अपने हस्बैंड के साथ अंधेरी मुंबई में रह रही थी और अंधेरी एक जगह का नाम है, कभी कोई सोचे मुंबई अंधेरी थी ना, अंधेरी मुंबई एक जगह का नाम है, मुंबई के अंदर एक जगह है अंधेरी, वहां पे रह रही थी। अवे फ्रॉम देयर फैमिलीज, आगे जाके क्वेश्चन भी बनेगा, ध्यान रखना, अपनी फैमिली से दूर, अपने माँ बाप से भी और अपने इन लॉज से भी दूर रह रही थी। Resuming work would have meant leaving her daughter with a maid. अगर उसको अपने काम शुरू करना था, इसका मतलब था सीधा सीधा कि वो जो अपनी लड़की को, छोटी बेटी को मेड के साथ, मतलब मेड के भरोसे छोड़ के जाए। वाइल शी वाज अवे, जब वो अपनी ड्यूटी पर जाएगी, ऑफिस जाएगी। Her daughter's formative years would be spent with an outsider, a thought that did not appeal to Karuna. <clears throat> कह रहा है, वो कहते हैं कि अगर मेरी जो बेची, जो छोटी बच्ची है उसके जो फॉर्मेटिव ईयर्स, फॉर्मेटिव ईयर्स कौन से होते हैं, जो हम जब बिल्कुल छोटे होते हैं, जो हमारी शुरुआत के साल होते हैं, जब हमें कुछ बनना होता है, जब हमारे जो है हमारे अंदर बहुत सारी थिंकिंग डेवलप्स होती हैं, या हमारी जो है बहुत सारी हैबिट्स डेवलप होनी होती है, जब हमें जो है माँ बाप की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो, वो जो हमारे फॉर्मेटिव ईयर्स होते हैं वो किसी आउटसाइडर्स के सब साथ बीतेंगे, वो सोच रही है Karuna. A thought did, that did not appeal to Karuna, ये जो थॉट है करुणा को नहीं आ, आता है। She quit her teaching job in a school, और इसी वजह से वो क्या करती है, अपनी जो है टीचिंग जॉब जो स्कूल में उसको क्विट कर देती है। For a woman who was encouraged to be independent, एक ऐसी महिला जो एंकरेज्ड है अपने आप में इंडिपेंडेंट होने के लिए, क्या करने के लिए, इंडिपेंडेंट होने के लिए, कि वो खुद से कमाए और खुद से जो अपने बच्चों के लिए जो है टेक केयर करे उनका, इंडिपेंडेंट थ्रू आउट हर लाइफ, अपनी पूरी लाइफ में। The decision to quit and stay at home was a difficult one. तो उसको जो है, जो ऐसी जो महिला होगी, जो इस तरीके की वुमेन्स है, आजकल जो गर्ल्स हैं जो खुद जॉब कर रही हैं, तो it is very quite difficult for them to quit their jobs, I am not telling you, and it is good that they are not quitting their jobs because they, they want to be independent, and I, I hope that all girls should be independent, they should earn on their own so that they can live their life very happily. I'm letting you know. So, uh, <clears throat> one ironically, तो कहता है ये उसके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था कि वो अपने जो है जॉब को क्विट करे। Ironically it was her mother who asked her to quit the job and become a full time mother. <clears throat> Ironically, ironically का मतलब होता है कि जैसे मान के चलो मैंने कहा, मैं एक तरफ तो कहूँ कि, अ, एक तरफ तो कहूँ कि लड़कियों को जो है खुद अर्न करना चाहिए, पढ़ाई पढ़ना लिखना चाहिए, इंडिपेंडेंट होना चाहिए। On, on the other hand अगर मेरी कोई सिस्टर है, मैं उसे कहूँ कि ना तू स्कूल नहीं जाएगी, तुम पढ़ोगी नहीं, तुम जॉब नहीं करोगी, तो एक ऐसी बात कर दी मैंने, आयरनिकली बात कर दी कि पर्दे के सामने तो मैं कह रहा हूँ कि लड़कियों को पढ़ना लिखना चाहिए और अपने घर पे अपनी सिस्टर को बोल रहा हूँ कि आप मत पढ़ो, तो ये कैसी बात होगी, आयरनिकली, दो विरोधाभासी बातें। तो ironically it was her mother, उसकी माँ ने उसे अर्ज किया, रिक्वेस्ट की कि वो अपनी जॉब को क्विट कर दे और एक फुल टाइम मदर बन जाए। फुल टाइम मदर मतलब जॉब को क्विट करके अपने बच्चे को संभाले। परंतु करुणा के लिए being a housewife is one of the tougher job he has had, परंतु करुणा के लिए हाउसवाइफ होना बहुत ज्यादा टफेस्ट काम था।
So I have no time for myself. Karuna बोलते मेरे लिए खुद के लिए कोई टाइम नहीं बचता। I make sure all my personal work is done when Avani is asleep. वो तो कहती है कि uh, मैं अपनी जॉब क्विट नहीं कर पाऊंगी, और कहती है मेरा जो पर्सनल काम है मैं जब काम करती हूँ जब अवनी, अवनी कौन है अब उसकी, करुणा की लड़की, जब अवनी सोई हुई होती है। Earlier had a set routine, पहले मेरा एक सेट रूटीन था। My husband I used to wake up at 6, मेरा हस्बैंड और मैं रोज सुबह 6 बजे उठते थे। I would reheat the food the maid had cooked the day before, और मैं उस खाने को गर्म कर लेती थी जो पहले दिन मेड बना के गई होती थी, गई थी before, and pack it for lunch, और उसे ही लंच में हम पैक कर लेते थे। Then we used to head off to work, और उसके बाद हम काम पे चले जाते थे। And at night we would go out, और उस शाम के टाइम जो है बाहर जाया करते थे। I had a lot of time for myself and for my husband, और उस समय जो है मेरे पास बहुत ज़्यादा अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए टाइम हुआ करता था। करुणा ने ये बातें कही। The routine is quite different now, परंतु अब रूटीन जो है बिल्कुल डिफरेंट हो चुका है। Karuna has taken to cooking, Karuna जो अब खुद कुकिंग करती है अपने स्कूल का वगैरह की जॉब छोड़ के। She wakes up quite early, अब वो जल्दी उठती है। Make sure all her work is done before the baby is up, वो सारे कामों को फटाफट निपटा देती है जब तक उसका बच्चा जगता है। The rest of the day flies by, और रेस्ट ऑफ द डे तो फिर उसका बच्चे के साथ ऐसे ही उड़ जाता है। फ्लाइज बाय मतलब निकल जाता है, पता ही नहीं लगता। Pandering to two two, uh, two two year old Avni's needs, pandering to two year old Avni's need मतलब अपनी छोटी जो 2 साल की बच्ची है उसकी नीड्स को पूरा करते करते, पेंडरिंग होता है उसकी नीड्स पे का ध्यान रखते रखते उसके ऊपर टेक केयर करते करते। सोर्स क्या है? द वीक, एक ये मार्च 13 2011 अडेप्टेड, ये किसी न्यूज़पेपर से उठाया हुआ, मैगजीन से उठाया हुआ पैराग्राफ है। बताओ इसमें टीचर क्या करेगा? मान के चलो आपका जनवरी में एग्जाम है और जो टीचर, जो आपका सीटेट बनाने वाला जो एग्जामिनर वहां बैठा है वो न्यूज़पेपर पढ़ता है, और दो हज़ार पंद्रह, सॉरी, 2024 में वो मान के चलो 15-16 जनवरी के दिन वो कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, उसमें उसका कोई आर्टिकल अच्छा लग गया और उसमें से उसने आर्टिकल उठा के डाल दिया, तो आप क्या कर लोगे भाई? आप कुछ भी नहीं कर सकते उसके बाद। तो इसीलिए रीडिंग हैबिट डेवलप करो ताकि आपको पूरा पैसेज जो है समझ में आए। चलो अब इसके आंसर्स करने शुरू करते हैं। अब यहाँ पे आंसर बनता है हमारा फर्स्ट 127, 10 सेकंड का समय और आपके सामने शुरू होता है। अब करो। Karuna Verma is bewildered at, Karuna Verma क्यों कंफ्यूज थी बताओ? डन, टाइम इज ओवर। चलो, the late hours of work that her father followed, क्या वो अपने पिताजी के घर पे लेट आने की वजह से दुखी थी, या द-, उसके पिताजी जो है शाम के टाइम घर पे लेट आते थे, क्या इस वजह से, क्या इस वजह से करुणा वर्मा को, इस वजह से करुणा वर्मा कंफ्यूज थी ना? फादर वाली इस बात से तो कोई कंफ्यूज थी नहीं, तो ये तो ऑप्शन गया कट। नेक्स्ट आ गया the amount of work that has to do after becoming a mother, क्या वो इस वजह से कंफ्यूज थी कि, अ, उसकी मम्मी माँ बनने के बाद उसको जो है बहुत सारा काम करना पड़ता है? नहीं, उसने ये नहीं बोला, बल्कि उसने बोला कि it is quite easy for her, है ना। उसने कहा था कि वो अच्छे से अपना काम कर लेती है जब उसके बेबी सोया होता है। The responsibility of bringing up a daughter in a big city, नहीं, बिग सिटी में एक बच्चे को पालना, ऐसी तो कोई उसने बात बोली ही नहीं।
तो क्या बात बोली थी उसने, वो किस वजह से कंफ्यूज थी स्टार्टिंग में? उसने इस वजह से कंफ्यूज थी, आपने स्टार्टिंग में अगर पहली लाइन ही पढ़ी थी पैराग्राफ की, कि वो कंफ्यूज थी ये सोच के कि मेरी माँ ने कैसे मैनेज किया होगा जब हम छोटे थे और उन्होंने जॉब भी की और साथ साथ हमें हमारी टेक केयर भी करी, इस वजह से वो कंफ्यूज थी। तो उसका ऑप्शन नंबर बी बनेगा, हर मदर्स एबिलिटी को लेके कंफ्यूज थी टू कंबाइन हर करियर, कि वो अपने करियर पे भी ध्यान दे रही थी विद हाउस होल्ड वर्क और काम के साथ साथ। तो करुणा इसी वजह से कंफ्यूज थी, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। चलो 128 में आओ, parents working in sync means, 10 seconds का समय, फटाफट quickly, time is done, time is done. चलो शुरू करते हैं, टाइम इज डन करें तो क्या बनेगा? कह रहा है पेरेंट्स वर्किंग इन सिंक। मैंने बोला भी था आप लोगों को इस टाइम इस बात पे ध्यान देना, सिंक क्या होता है? Parents working in sync, husband and wife syncing their differences in preserve domestic harmony, ना बिल्कुल भी नहीं, इस तरीके की बात है। Parents parents pooling their resources together to take care of expenses, नहीं, वो अपने एक्सपेंसेस नहीं बांटते, ऐसा कुछ नहीं था। Father earning and mother taking care of children, no. और parents having staged office hours and sharing household work, ये ऑप्शन बनेगा। क्या ऐसा बोला गया था कि उसने बोला था कि उसकी माँ ने जॉब छोड़ दी थी, उसके पिताजी कमा रहे थे और उसकी माँ उन बच्चों को पाल रही थी? ना, उन्होंने क्या बताया था? Parents working sync, parents working in sync का मैंने क्या मतलब बताया था पैराग्राफ पढ़ाते पढ़ाते कि पेरेंट्स वर्किंग इन सिंक का मतलब है कि उन दोनों ने अपने ऑफिस आवर्स को ऐसे एडजस्ट किया हुआ था कि अपने ऑफिस आवर्स में फटाफट वो काम निपटाते थे और घर पे आने के बाद उन्होंने अपने कामों को क्या कर लिया था, बांट लिया था, ताकि वो मिलजुल के क्या कर सके, मिलजुल के वो जो है अपने ऑफिस आवर का काम भी संभाल सके और अपने बच्चे को भी अच्छे से पाल सके और हाउस होल्ड वर्क को भी कर सके। तो parents having staged office hours, उन्होंने अपने ऑफिस आवर्स को अच्छे से मैनेज किया एंड शेयरिंग हाउस होल्ड वर्क, और मिलके दोनों ने एक साथ काम किया सो that उनके बच्चों की अच्छे से टेक केयर हो सके। तो ऑप्शन नंबर बी क्विकली 129 आंसर आ गया ये, बताओ 10 सेकंड का समय फिर दोबारा आपके पास 129 done. Karuna too wanted to do the balancing act, Karuna भी बैलेंसिंग एक्ट करना चाहती थी, चाहती थी ना, और मैंने बैलेंसिंग एक्ट बताया था क्या होता है। इस सेंटेंस में बैलेंसिंग एक्ट का क्या मतलब है, इंप्लाइज का मतलब होता है क्या, इस बात का क्या मतलब है। A mother's ability to look after her children without quitting her job, क्या ये बात है। Managing the time efficiently so that parents can spend quality time with their children, ना, इस तरीके की बातें नहीं कही गई थी। Making adjustments in order to balance work and leisure properly, नहीं। बात ही क्या थी, बैलेंसिंग एक्ट का मैंने मतलब बताया तो था आप लोगों को। बैलेंसिंग एक्ट का मतलब ही होता है कि अपनी जॉब को बिना क्विट करे अपने बच्चों की अच्छे से टेक केयर करना। और वो ऑप्शन कहाँ पे है? Option number D, a mother's, एक माँ की एबिलिटी होनी चाहिए इतनी to look after her children कि वो अपने बच्चों की तरफ की देखभाल कर सके विदाउट क्विटिंग हर जॉब। इसे कोई क्या बोलते हैं? बैलेंसिंग एक्ट। और जो है करुणा भी बैलेंसिंग एक्ट करना चाहती थी, और ये मैंने बताया भी था वहां पे कि बैलेंसिंग एक्ट का मीन्स क्या होता है, और वहां बताया भी गया था ये पैसेज में भी। तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा। 130 आओ बताओ, 130 में बहुत आसान question. As she was living with her husband, husband in Andheri, Mumbai, away from their families. वो जैसा कि, अ, अपने हस्बैंड के साथ अंधेरी मुंबई में रहती थी अपनी फैमिली से दूर। इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में देयर फैमिलीज का क्या मतलब है? देयर फैमिलीज का क्या मतलब है इस सेंटेंस के अंदर? वो ये कहना चाह रहा है, बताओ। क्या ये करुणा के हस्बैंड की फैमिली की बात हो रही है? नहीं। क्या ये पर, अ, करुणा की मदर और फादर की फैमिली की बात हो रही है? नहीं। क्या ये करुणा के दोस्तों की फैमिली की बात हो रही है? नहीं। यहाँ पे बात हो रही थी करुणा की भी फैमिली प्लस उसके इन लॉज भी। करुणा अपनी फैमिली से भी, अपने माता पिता से भी और अपने इन लॉज से भी, फादर इन लॉ और मदर इन लॉ से भी दूर रह रही थी। सो करुणा's पेरेंट्स और इन लॉज दोनों की फैमिलियों से वो क्या कर रह रही थी? दूर रह रही थी। ग्रेट, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा। अब देखो कितना आसान क्वेश्चन आप लोगों के सामने आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। आ, ये वाला क्वेश्चन डबल रिपीट है, ये वाला बताओ। 131, 5 seconds you have, 5 seconds you have, done. Karuna's parents and her husband parents probably lived. Karuna के पेरेंट और उसके हस्बैंड के पेरेंट्स कहाँ रहते थे? क्या उसने बताया कि मुंबई में रहते थे? ना। In Mumbai but not in Andheri, नहीं, ये हमें नहीं उन्होंने मेंशन किया। With Karuna and her husband, उनके साथ तो बिल्कुल नहीं रहते थे। क्या अंधेरी मुंबई में रहते थे? नहीं, वहां तो करुणा और रहते थे। तो रहते कहाँ थे वो लोग? वो किसी अदर सिटी में रहते थे। ऑप्शन नंबर डी बनेगा। वो अंधेरी में उनके साथ तो रहते ही नहीं थे, करुणा और उसके हस्बैंड के साथ भी नहीं रहते थे, और मुंबई उन्होंने मेंशन नहीं किया था पैराग्राफ में, तो ऑप्शन नंबर डी। चलो ये वाला क्वेश्चन बताओ, 132, 132 बताओ, बताओ। 10 सेकेंड्स यू हैव, क्विकली। चलो स्टार्ट करते हैं। Karuna decided to quit her job. Karuna ने जो अपनी जॉब को लास्ट में फाइनली क्विट करने के लिए डिसाइड किया था, क्यों? आ, Karuna wanted to pay more attention to her cooking, ना कुकिंग के लिए तो नहीं करेगी वो। She wanted to have more time to herself, क्या अपने अपने और अपने हस्बैंड के लिए क्विट कर रही थी जॉब वो? नहीं, ये तो बात ही नहीं थी। She was not interested in her teaching job, नहीं वो तो बहुत इंटरेस्टेड थी, बल्कि छोड़ना भी नहीं चाहती थी। तो ऑप्शन क्या बना? ये कितना आसान ऑप्शन थे इसमें देखना।
ये सब किल हो रहे थे या बनेगा option. She did not want her daughter to spend her early years, formative years with a maid. वो नहीं चाहती थी कि उसके बच्चे के जो फॉर्मेटिव ईयर्स हैं, जो उसके बच्चे के फॉर्मेटिव ईयर्स हैं वो किसी आउटसाइडर के साथ बीते, मेड के साथ बीते। बताई गई थी ना ये वाली बात, तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा, ना वन ना ए ना बी ना सी, तो डी ऑप्शन बनेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। Question number 133, it was ironical. Irony का मैंने मतलब बताया था विरोधाभासी। 133 question done, time is over. It was ironical that Karuna's mother should advise her to quit her job and to stay at home because, ये बहुत विरोधाभासी बातें थी। करुणा की माँ खुद तो करुणा को क्या बोल रही थी कि भाई आप जॉब छोड़ दो और अपने बच्चे की तरफ ध्यान दो, और जब खुद करुणा <clears throat> की माँ का समय था तो उस टाइम उन्होंने ना तो जॉब छोड़ी थी और जॉब के साथ साथ बैलेंसिंग एक्ट करते हुए जॉब भी की और अपने बच्चों को भी पाला। दोनों काम किए या नहीं किए? हाँ किए। तो इसी वजह से ये बात कैसी हो गई थी, आयरनिकली बात हो गई थी कि उसकी माँ ने खुद तो जॉब छोड़ी नहीं और करुणा की जॉब छुड़वाने की बात कर रही थी। तो ये कैसी बात हो गई थी, आयरनिकली बात हो गई थी। तो कह रहा है it was ironical thinking that Karuna's mother should advise her to quit her job and stay at home because, ये आयरनिकल बात कैसे हुई है? ये ऐसे बात हुई ironical, Karuna herself was keen on quitting, नहीं ये तो है ही नहीं। आयरनिकल बात ये हुई बी पे कि Karuna's mother herself had not quit her job, कि करुणा की माँ ने खुद कभी भी जॉब नहीं छोड़ी थी to take care of children, बच्चों की टेक केयर करने के लिए, परंतु as she encouraged independence of women, और जो है जबकि वह, अ, वीमेन्स का क्या करती है, उनकी इंडिपेंडेंस को एंकरेज करती है, क्योंकि वो कहती है कि, अ, वीमेन्स को क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट होना चाहिए, वीमेन को क्या होना चाहिए, इंडिपेंडेंट होना चाहिए। वो इसको एंकरेज भी करती हैं और खुद भी कभी जॉब नहीं छोड़ी, और करुणा को यहाँ पे क्या कह रही है कि जॉब छोड़ दो, खुद कभी जॉब नहीं छोड़ी, और ये भी कहती हैं कि, अ, वीमेन्स को इंडिपेंडेंट होना चाहिए और खुद कभी जॉब नहीं छोड़ी, और करुणा को कह रही है जॉब छोड़ दो। इसी वजह से दोनों स्टेटमेंट क्या हो गई है, आयरनिकल हो गई हैं, विरोधाभास हो गई हैं, ऑपोजिट बातें हो गई हैं। ठीक है, ग्रेट, गुड जॉब। नेक्स्ट आओ, after Karuna quit her job, बताओ क्या किया करुणा ने जॉब को क्विट करने के बाद क्या किया था? डन। तो अपनी जॉब को क्विट करने के बाद क्या किया था, वो क्या पूरे दिन कुकिंग करती थी? नहीं, ऑप्शन नंबर डी गलत। क्या वो अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए टाइम निकालती थी? नहीं, ये बात भी गलत। Uh, she had no time for herself as Avni needed all her attention and care. Yes. She sent her maid away as she left, left, left that the maid was a bad influence on Avni. क्या इस तरीके की कोई बात आई थी कि उसने अपनी मेड को निकाल दिया क्योंकि उसकी मेड उसके ऊपर बैड इन्फ्लुएंस डालती थी? ऐसी कोई बात नहीं थी पैराग्राफ में। तो ऑप्शन बनता है बी कि she had no time for herself.
क्यों अपनी जॉब, उसने पहले क्या कहा था कि इवन जॉब में मैं अच्छे ढंग से अपने आप जो है टाइम भी निकाल पाती थी, इधर उधर घूम भी पाती थी, हम लोग बाहर जो है शाम के टाइम चले भी जाते थे खाने पीने मौज मस्ती करने। बट जब से मैंने जॉब छोड़ी है, जब से क्या होता है मेरे साथ कि मेरे लिए खुद के लिए टाइम नहीं बचता, क्योंकि मैं पूरे दिन पेंडरिंग, पेंडरिंग वर्ड आया था ना, मैं पूरे दिन पेंडरिंग करती हूँ अपने बच्चे के लिए कि उसकी नीड्स को पूरा करने के लिए। तो ये वाला ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर बी। देखो ऑप्शन नंबर बी 134 का। 135 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। I have no time for myself, ये बात बोली थी ना करुणा ने लास्ट में कि जब जॉब करती थी जब तो भले ही मिल जाता था। I have no time for myself says Karuna, this sentence can be written in reported speech. बताओ इसकी रिपोर्टेड स्पीच क्या बनेगी? <clears throat> रिपोर्टेड स्पीच क्या बन जाएगी इसकी? चलो, Karuna said that she had no time for myself, गलत। <clears throat> ये वाला देखो, Karuna says she have, she के साथ हैव नहीं आ सकता, गलत। ऊपर वाले देखो दोनों के दोनों, Karuna says that she had एक प्रेजेंट में और एक पास्ट में, गलत। तो ये दोनों पास्ट में जाएँगे, ए ऑप्शन बनेगा। Karuna said that she had no time for herself, ठीक है, याद रखो। अब तो सीधे सीधे क्वेश्चंस आएँगे मेरे हिसाब से। अच्छा ये वाला क्वेश्चन रह गया क्या? अच्छा ये क्वेश्चन डबल आ गया, कोई बात नहीं। ये वाला देखो भाई, क्वेश्चंस देखो 136 देखो, क्वेश्चन पढ़ो। Remedial teaching as part of formative assessment means, जो रेमेडियल टीचिंग होती है उसका फॉर्मेटिव असेसमेंट में तो उसका क्या मतलब होता है? Remedial teaching as part of formative assessment means, जब हम रेमेडियल टीचिंग देते हैं as a part of F A formative assessment, उसका क्या मतलब होता है? टीचिंग फॉर गिफ्टेड स्टूडेंट्स नहीं, हम गिफ्टेड स्टूडेंट्स को थोड़ी रेमेडियल टीचिंग देते हैं। जो पहले से गिफ्टेड हैं, जिन्हें और जो ऑलरेडी सब कुछ जानते हैं, ऑलरेडी बहुत उनकी कैचिंग पावर है, उन्हें तो रेमेडियल दी नहीं जाती। क्या एक्स्ट्रा कोचिंग हम पेरेंट्स के द्वारा दिलवाते हैं? नहीं, रेमेडियल टीचिंग ये भी नहीं होती। Teaching beyond the text book, क्या हम टेक्स्ट बुक से परे ही बात करते हैं उनसे? नहीं। तो क्या होता है? ए ऑप्शन बनेगा। डायग्नोज, हम बच्चे को क्या करते हैं? डायग्नोज करते हैं, उसके बारे उसकी जो गलतियों को पता लगाते हैं कि वो बच्चा कहाँ लैक कर रहा है, क्या उसको प्रॉब्लम है उस सब्जेक्ट में, उसको एड्रेस करते हैं, उसके गैप्स को फिल करने की कोशिश करते हैं रेमेडियल टीचिंग देके। सपोज जैसे मैंने आपको टेंस पढ़ाई, मैंने पढ़ाया आपको प्रेजेंट और पास्ट पढ़ा दिया, उसके बाद क्या हुआ, मैंने बच्चों को आ, उनका फॉर्मेटिव असेसमेंट किया, F A one F A two आप लोगों को पता होगा होते हैं ना, उसमें हमने बच्चे का जब फॉर्मेटिव असेसमेंट किया तब मैंने बच्चे से पूछा, <clears throat> मैंने देखा बच्चे को, उसको ऑब्जर्व किया कि भाई आ, ये बच्चे को कहाँ कहाँ पे गड़बड़ है। तो कुछ बच्चों को तो प्रेजेंट समझ में आ गया, कुछ पास्ट आ गया, किसी किसी को प्रेजेंट में हल्की फुल्की दिक्कत है। तो जिसको प्रॉपर समझ में नहीं आया, हमने उन बच्चों को दोबारा बुलाया और उन्हें रेमेडियल टीचिंग दी, उनको दोबारा समझाने की कोशिश करी, सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को जो पॉइंट्स उन्हें समझ में नहीं आए, इसे बोलते हैं रेमेडियल टीचिंग। तो रेमेडियल टीचिंग क्या किस लिए की जाती है एफ ए वन में? उसका क्या मतलब होता है कि हम बच्चों को डायग्नोज करें, एड्रेस करें, उनके गैप्स को फिल करें। चलो 137 बताओ, 137 का आंसर करो, 5 सेकंड्स यू हैव। 137 के लिए 5 सेकंड है आप सभी के पास।
डन। वो बोलता है which of the following is a value associated with an inclusive classroom. समावेशी क्लासरूम होना चाहिए। इंक्लूसिव क्लासरूम होता है जिसमें सभी को मिला के किया जाए, सभी को एक साथ मिला के पढ़ाया जाए सब चीजों को। क्या उस क्लास में हम कंपटीशन कराएँगे? नहीं। सिंपैथी देंगे उसमें, बच्चों को सिंपैथी देंगे पढ़ाने में? नहीं। क्या हम बच्चों से दुश्मनी रखेंगे? नहीं। तो हम उसमें क्या करेंगे? कोलैबोरेट करवाएँगे। बच्चों का क्या करवाएँगे? कोलैबोरेट करवाएँगे, पेयर बनवाएँगे, ग्रुप पेयर बनवाएँगे, वही तो सब काम करेंगे। Which of the following is a value associated with an inclusive classroom. Inclusive classroom की जो वैल्यू एसोसिएटेड, एसोसिएटेड चीजें होती हैं वो क्या होती हैं? कोलैबोरेशन कराना। बिल्कुल आसान क्वेश्चन आप लोगों के सामने। The aim of mechanical drills is, बताओ मैकेनिकल ड्रिल्स का क्या एम होता है? मैकेनिकल ड्रिल्स कराई जाती है ना बच्चों से, बच्चों के साथ। थोड़ा सा अगर ऑप्शन क्वेश्चन नहीं दिख रहा तो मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ मेरे हिसाब से, अब ठीक है, ठीक है। बताओ भाई, mechanical drills, accuracy of learners इस पे काम नहीं करते। मैकेनिकल ड्रिल्स किस लिए कराई जाती है? मैकेनिकल ड्रिल्स कराई जाती है encourage creative use of language among the learners. बच्चों के अंदर लैंग्वेज का, लैंग्वेज का क्रिएटिव यूज करवाना। कैसा यूज करवाना? क्रिएटिव यूज करवाना कि वो खुद से कितना सोच पा रहे हैं, उनको पैराग्राफ राइटिंग देना कि वो खुद से कितना सोच के लिख सकते हैं, उनके मैकेनिकल ड्रिल्स करवाना होता है ये, कि बच्चों को लैंग्वेज का अच्छे से अच्छा यूज कराने के लिए उन्हें एंकरेज करना कि वो खुद कितना जो है उसमें काम कर सकते हैं। चलो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका, ऑप्शन नंबर बी। 139 पे आओ। Learners are involved in individuals, uh, individuals activities, pair work, group work and whole class work because these, जो लर्नर्स होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, वो इन्वॉल्व होते हैं इंडिविजुअल एक्टिविटीज में, कभी-कभी अकेले काम करते हैं, इंडिविजुअल एक्टिविटीज करते हैं, कभी पेयर में काम करते हैं, कभी ग्रुप में पढ़ाई करते हैं, कभी वो होल क्लास सभी के साथ मिलके काम करते हैं। ऐसा होता है क्योंकि, बताओ क्यों होता है ऐसा, क्यों होता है ऐसा? ठीक है चलो शुरू करते हैं। ये ऐसा हम किस लिए कराते हैं बच्चों को? कभी उनको इंडिविजुअल का पढ़ा दिया, कभी पेयर उनके बना के पढ़वा दिए, कभी ग्रुप्स में उनको काम करने के लिए दिया। ये हम इसलिए करते हैं ताकि बच्चा D afford the learners opportunity, ताकि बच्चे को ज्यादा से ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिले अकेले काम करने में भी, एक बंदे के साथ काम करने में भी, ग्रुप में काम करने में भी और पूरी क्लास के साथ काम करने में भी, ताकि बच्चा हर एक सिचुएशन से गुजरे। टू यूज द लैंग्वेज, और वो अगर बच्चा ऐसे अकेले काम करेगा तब उसे किस लैंग्वेज में रहना है, एक अपने साथी के साथ करेगा तब कैसे रहना है, ग्रुप में कैसे लैंग्वेज को मेंटेन करना है, होल क्लास के साथ उसका क्या लैंग्वेज में उसका व्यवहार होना चाहिए, language in a focused manner, ताकि वो फोकस्ड मैनर में सीख सके फॉर रियल लाइफ इंटरेक्शंस। अब कभी कभार होता है ना आप लोगों को कभी अकेले रहना पड़ता है, कभी किसी के साथ, कभी आपको ग्रुप में, कभी बहुत सारे लोगों के साथ, ताकि वो बच्चा जो है रियल लाइफ इंटरेक्शन सीख सके। कैसे इंटरेक्शन सीख सके? रियल लाइफ उसकी लाइफ के इंटरेक्शंस हो सके। इस वजह से उसे कभी इंडिविजुअल, कभी पेयर में, कभी ग्रुप में, कभी होल क्लास में काम कराया जाता है। ठीक है, ग्रेट।
आपके एग्जाम से पहले बहुत सारे पेपर सोल्व करवाने वाले हैं लक्ष्य एकेडमी पर हम लोग यहीं पर, और हम पीछे नहीं हटेंगे भाई। अगर आपके अंदर हिम्मत है रोज पढ़ने की तो हम रोज पढ़ाने के लिए तैयार हैं, बिल्कुल ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग, अच्छा इसको थोड़ा सा और अबव करो, हाँ, which of the following statements is true, वो कह रहा है कौन सी स्टेटमेंट इसमें से ट्रू है, कौन सी स्टेटमेंट इसमें से क्या कहता है ट्रू है, बताओ। क्या कहता है, all formative tasks are meant for assessment, क्या जो सभी फॉर्मेटिव टास्क होते हैं वो सिर्फ असेसमेंट करने के लिए किए जाते हैं? अभी अगर आपने ध्यान दिया हो क्लास में, पाँच मिनट पहले मैंने एक बात पढ़ाई है कि फॉर्मेटिव असेसमेंट में हम क्या भी करते हैं, असेसमेंट तो करते ही हैं बच्चे का, परंतु उसके साथ साथ डायग्नोज भी करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं और रेमेडियल टीचिंग के लिए हम तैयार करते हैं खुद को कि भाई हमने उसको बच्चे को डायग्नोज किया और उसको अब रेमेडियल टीचिंग भी देते हैं। तो क्या सिर्फ असेसमेंट के लिए होती है फॉर्मेटिव टास्क जो है सिर्फ असेसमेंट के लिए होता है? वो कह रहा है ना, ये तो गलत हो गई बात, ये तो फॉल्स, ऐसा नहीं है भाई, इसमें तो डायग्नोज भी करते हैं। Formative assessment to be effective must be conducted only after teaching a lesson, क्या एक लेसन पढ़ाते हैं हम वो जो है फॉर्मेटिव टीचिंग करते हैं, असेसमेंट करते हैं? नहीं। <clears throat> नेक्स्ट आ गया, हाँ ए और ए और बी तो बिल्कुल कट हमारे गलत हो गए, ए और बी तो हमारे गलत हो गए। इसके बाद आ गया C, while all formative tasks are meant for improving teaching learning some are used for assessment too. हाँ कहता है कि ऑल जो फॉर्मेटिव, जितने भी फॉर्मेटिव टास्क हम करते हैं वो सब किस लिए बने होते हैं, improving teaching learning. Teaching learning के लिए भी तो इंप्रूव करने के लिए बनते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट्स, इसी वजह से तो F A one F A two करवाए जाते हैं कि टीचर को पता लगे कि जो हमने पढ़ाया है वो बच्चों को समझ में आया नहीं आया, अगर नहीं आया तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को और अच्छे से इंप्रूव किया जा सके। टीचिंग भी तो कहीं ना कहीं इंप्रूव होगी। और कुछ उसमें से फॉर्मेटिव असेसमेंट किस लिए होते हैं, सिर्फ बच्चों को असेस करने के लिए। जो बच्चों के हम एग्जाम लेते हैं, एफ ए वन का एग्जाम ले लिया, एफ ए टू का एग्जाम ले लिया, उसमें बच्चे को सिर्फ हमने क्या किया, असेस कर दिया कि बताओ भाई कितने नंबर आए। और जब हम क्लास में उनके साथ असेसमेंट करते हैं तब ये टीचिंग लर्निंग भी इंप्रूव होती है। तो ये ऑप्शन बनेगा, option number C correct, option number C correct. दोनों काम होते हैं, टीचिंग लर्निंग भी इंप्रूवमेंट होती है और वो भी। 141, when young learners seem to lose interest in a lesson the teacher should. जब जब जो जो यंग लर्नर्स हैं, जो प्राइमरी के जो बच्चे होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, जब उनको लेसन में इंटरेस्ट नहीं आता तो टीचर को क्या करना चाहिए? क्या उनको बोलना चाहिए कि तुम सो जाओ, कितनी मतलब हँसी मजाक वाली, क्या उनको ये कहना चाहिए तुम बाहर चले जाओ खेल लो? अब बच्चों को रोको, रोज कहोगे बाहर चले जाओ खेल लो, बच्चे तो रोज बाहर भाग जाएँगे, उनको तो खेलते खेलने मजा आता है। क्या उन्हें ये कहेंगे कि चुपचाप बैठो और सुनते रहो, ऐसा बोल दोगे इंटरेस्ट आए ना चुपचाप बैठो सुनते रहो ना, ऐसा टीचर नहीं कर सकता। तो टीचर को क्या करना पड़ेगा, टेल अ स्टोरी, उनको स्टोरी के थ्रू जो है समझाना पड़ेगा। कंडक्ट एन इंटरेस्टिंग एक्टिविटी, कोई इंटरेस्टिंग एक्टिविटी करानी पड़ेगी, उन्हें स्टोरी सुनानी पड़ेगी ताकि वो जो है उनको इंटरेस्ट आए, उनको मजा आने लगे और वो सीख जाए। तो 141 का क्या बनेगा, ए बनेगा। क्वेश्चन क्या था, जब यंग लर्नर्स को जो है अपना लेसन में इंटरेस्ट ना आए तो उन्हें क्या करना चाहिए टीचर को? तो टीचर को उन्हें कोई स्टोरी सुनानी चाहिए, उसे स्टोरी के फॉर्म में पढ़ाना चाहिए या फिर उनके साथ कोई इंटरेस्टिंग एक्टिविटी करानी चाहिए।
चलो 141 का ए, 142 पे आ गए। The right of children to free and compulsory education act, ये वाला हाँ क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पाँच मिनट आप, ओ सॉरी पाँच सेकंड आप सभी के पास है। The right of children to free and compulsory education act 2009 had included all round development of the child as one of the aims of education because, बताओ। कहता है जो राइट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट है कि बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन दो, 2009 का जो एक्ट है उसमें इंक्लूड है कि all round development of the child, के बच्चों का कैसा डेवलपमेंट करना हमें, ऑल राउंड डेवलपमेंट करना चाइल्ड का। इसका एम क्या है, इस बात का क्या एम है, ऑल राउंड डेवलपमेंट क्या होता है, सोचो ऑल राउंड डेवलपमेंट क्या होता है बताओ भाई। चलो ऑप्शंस देखते हैं। उसमें है it nurtures the physical, mental और इमोशनल, यही तो होता है all round development. All round development health, all round development उसने कहा कि जो एक्ट आया है फ्री और कंपलसरी एजुकेशन का, उसमें एक बात इंक्लूड है कि ऑल राउंड डेवलपमेंट करो बच्चों का। उसका मतलब क्या होता है कि उनको फिजिकली भी डेवलप करो, मेंटली भी डेवलप करो और इमोशनली भी डेवलप करो। तो इसी को ही बोलते हैं all round development, option number A सीधा आंसर, सीधा आंसर कि ये जो है हमारी जो स्कीम है ये किस किस पे फार्म काम करते हैं, फिजिकल, मेंटल और इमोशनल एस्पेक्ट्स पे बच्चे के ऑल राउंड डेवलपमेंट। हाँ ये वाला आंसर, ये 143 आ गया भाई। चलो 5 second again, you have again 5 seconds, quick करो भाई फटाफट। 143, 143 करो। Teachers do not give the meaning of new words, बच्चे को जो है टीचर एकदम नए वर्ड्स नहीं, sorry do not give the meaning of new words. अच्छा टीचर को जो है uh, बच्चे को न्यू वर्ड्स के एकदम मीनिंग नहीं प्रोवाइड कराने चाहिए to learners directly, because directly नहीं प्रोवाइड कराने, बिकॉज क्योंकि, क्यों नहीं प्रोवाइड कराने चाहिए, vocabulary will not be enriched, क्या इससे वोकेबलरी एनरिच नहीं होगी? एक बात तो, एक तो बच्चे को वर्ड मीनिंग बता रहे हैं, वोकेबलरी नहीं बढ़ेगी, भाई बढ़ेगी। Learner already know the meaning of the word, जब नया वर्ड है बच्चे के लिए तो वो कैसे अपने आप जान सकता है पहले, तो ये तो ऑप्शन गया। Learners do not like to be given the meaning of the words, क्या लर्नर्स को अच्छा नहीं लगता? भाई लर्नर्स को तो अच्छा लगेगा, कोई हमने जैसे नया वर्ड सुना, टीचर ने उसका आंसर बता दिया, मजा आ गया लर्नर को तो, तो नहीं। तो इसका ऑप्शन क्या बनेगा, क्यों नहीं देना चाहिए टीचर को ऐसा उसको एकदम, क्योंकि it prevents learners from discovering the meaning through the puzzling out using clues. इसलिए नहीं देना चाहिए एकदम बच्चे को, जैसे बच्चे के पास कोई नया वर्ड आया और एकदम टीचर ने उसका आंसर बता दिया, तो बच्चे की जो डिस्कवरिंग एबिलिटी है वो उसकी खत्म हो जाएगी, वो उस पर वो काम नहीं करेगा, खुद से वो जो है उसको ढूँढने की फिर कभी भी कोशिश नहीं करेगा, वो एक डिपेंडेंट बन जाएगा टीचर के ऊपर कि उसके पास सामने कोई भी वर्ड आएगा वो डायरेक्ट टीचर से पूछेगा। इसलिए उसने कहा कि teachers do not give the meaning of new words, teacher को जो है न्यू वर्ड्स का मीनिंग बच्चे को डायरेक्टली नहीं देना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे बच्चे को क्या होती है, प्रिवेंट्स लर्नर्स, ये बच्चे को रोकता है किस चीज से, वर्ड्स को ढूँढने से, meaning through puzzling and using clues, clues का यूज करके और जो है पजल्स का यूज करके फिर बच्चा अपने आप को रोकता है, वो ढूँढने की कोशिश नहीं करता, तो उसकी एबिलिटी खत्म ना हो जाए, इस वजह से टीचर को ऐसा नहीं करना चाहिए।
144 आ गया। Which of the following is an instance of non formal learning, बताओ इसमें से कौन सा नॉन फॉर्मल लर्निंग का एक एग्जाम्पल है। चलो, क्या बच्चे जो कुकिंग है वो पेरेंट्स से सीखते हैं? ये तो फॉर्मल है बात है, पेरेंट्स ही सीखेंगे, स्कूल वाले थोड़ी सिखाएँगे। जो गेम है वो कहाँ से सीखते हैं? फ्रेंड से ही सीखते हैं, ये भी बात सही है। जो ड्राइंग है वो किससे सीखते हैं? टीचर से सीखते हैं, ये भी बात सही है। ये तो तीनों फॉर्मल बातें हैं। भाई आपने कुकिंग कहाँ से सीखी? स्कूल से थोड़ी सीखी, घर से सीखी, फॉर्मल टीचिंग है। आपने गेम्स खेलना कहाँ से सीखा? दोस्तों से सीखा, या कोई टीचर ने आके थोड़ी सिखाया कि टीचर ने आके बोला आपको भाई ऐसे तो गेम खेल ना, आपने दोस्तों के साथ सीखा। आपने ड्राइंग कहाँ से सीखी? आपकी आर्ट टीचर से सीखी, फॉर्मल है। तो नॉन फॉर्मल टीचिंग कह रहा है वो, कह रहा है नॉन फॉर्मल टीचिंग का कौन सा इसमें लर्निंग का कौन सा एस्पेक्ट है, टीचिंग नहीं लर्निंग का। तो children learn through correspondence lessons, जो एक्स्ट्रा जो लेसन्स होते हैं, कॉरेस्पॉन्डेंस जो लेसन्स होते हैं, अपोज, अपोज, जो लेसन्स होते हैं कोर्स के, उन लेसन्स के थ्रू जो है हम लोगों को नॉन फॉर्मल लर्निंग करवाते हैं, उसे बोलते हैं non formal learning, correspondence lessons के थ्रू। ये वाला group project work helps in developing, group project बच्चे के अंदर क्या चीजें डेवलप करता है बताओ। चलो, क्या high level of ambition to achieve? नहीं। अब अगर <clears throat> एम्बिशन टू अचीव नहीं, good memory in the young learners, memory को कोई बात नहीं है। कंपटीशन अमंग लर्नर्स, भाई ग्रुप प्रोजेक्ट है तो कंपटीशन कैसा हुआ? नहीं। कोलैबोरेशन को मजबूत करता है, उसे बच्चों के साथ कोलैब करना आता है, बी ऑप्शन बनेगा। ऑप्शन नंबर क्या बनेगा भाई? बी। उस बच्चे का ग्रुप प्रोजेक्ट में बच्चे को क्या मिलती है? कोलैबोरेशन करने के लिए मिलता है, उसे क्रिटिकल थिंकिंग मिलती है, कुछ आइडियाज वो अपने देता है, कुछ सामने वाले के सुनता है, किसी आइडिया के साथ अग्री करता है, किसी के साथ डिसअग्री करता है, एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग उसकी एबिलिटी बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा। तो ग्रुप सॉल्विंग हमें यहाँ पे काम आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा <clears throat> 146, what type of questions promote thinking skills in children? किस तरीके के क्वेश्चन जो है हम लोगों के अंदर थिंकिंग स्किल्स को बढ़ावा देते हैं, किस तरीके के uh, <clears throat> जो है क्वेश्चंस हमें थिंकिंग स्किल्स के uh, लिए बढ़ावा देते हैं, बताओ फट फट फटा फटाफट। क्या क्लोज एंडेड क्वेश्चंस देते हैं? नहीं। क्लोज एंडेड क्वेश्चंस कौन से होते हैं? जिनका सिर्फ आंसर एक ही बन सकता है, है ना, <clears throat> वो होते हैं क्लोज एंडेड। जैसे मैंने कहा कि भारत कब आजाद हुआ था, तो आपने बोला सर 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हो गया था, तो ये क्लोज एंडेड क्वेश्चन था। इससे अब आगे क्या बोलोगे? क्योंकि मैंने क्वेश्चन पूछा व्हेन इंडिया गॉट फ्रीडम, आपने आंसर कर दिया, क्लोज एंडेड था। <clears throat> तो हमें बोलना थिंकिंग स्किल्स, इसमें इसकी थिंकिंग स्किल्स क्या बढ़ी? नहीं बढ़ी, तो फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया। पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन, क्या question based on purely on the reading text, मैंने आपको कोई बात पढ़ाई, चार लाइन उसी में से क्वेश्चन पूछ लिया, क्या इससे आपकी थिंकिंग स्किल्स बढ़ी? नहीं बढ़ी, तो ये भी गलत। क्या फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं? नहीं, अभी फैक्चुअल क्वेश्चन तो हो ही नहीं सकते, जैसे मैंने बोला 15 अगस्त 1947, तो कौन से क्वेश्चंस होते हैं? सी, पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन। कौन से क्वेश्चंस होते हैं? पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन। जैसे मैंने कहा कि आ, मैंने आपको बोला, जैसे आपने किसी स्टूडेंट को या किसी भी बच्चे को या किसी के सामने भी आपने बातें रखी कि हमें आ, हमें जो है गर्ल्स को एंकरेज करना चाहिए स्पोर्ट्स में या नहीं करना चाहिए, हमें वुमेन्स की हॉकी टीम बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। तो ये आपकी पर्सनल थिंकिंग स्किल्स बढ़ेगी। अब आप इसमें सोचोगे कि बनाने से क्या-क्या फ़ायदे हैं, नहीं बनाने के क्या-क्या नुकसान है, हमें एंकरेज करना है या नहीं करना है, तो इस तरीके की। तो personal thinking skills, sorry thinking skills हमारी कैसे बढ़ती है, जब हम उनसे पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चंस पूछते हैं कि उनका पर्सनल क्या ओपिनियन है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट आ गया <clears throat> 147, students need to brainstorm ideas <clears throat> organise. बच्चों के पास जो है ब्रेनस्टॉर्म आइडियाज, उनको जो ब्रेनस्टॉर्म आइडियाज की जरूरत होती है, ऑर्गेनाइज तरीके, उनको ऑर्गेनाइज करने की जरूरत होती है, फिर उन्हें ड्राफ्ट करने की, उन्हें एडिट करने की, जो उनके आइडियाज हैं उनको फिर रिवाइज करने के अपने काम को। ये प्रोसेस है किस चीज को रिफ्लेक्ट करता है, लिसनिंग को, रीडिंग को, स्पीकिंग को, राइटिंग को। सोचो, बहुत आसान क्वेश्चन है। आपके पास आइडिया आया, आपने उसे ऑर्गेनाइज किया, उसे ड्राफ्ट किया, उसको एडिट कर रहे हो। क्या लिसनिंग को एडिट कर सकते हो? क्या रीडिंग को एडिट करोगे? आपका आइडिया है, फिर आप रीडिंग को एडिट कर रहे हो, रीडिंग को ऑर्गेनाइज कैसे करोगे? स्पीकिंग के पास आपका आइडिया ऑर्गेनाइज किया, ड्राफ्ट किया, एडिट कैसे करोगे, रिवाइज कैसे करोगे, जो बोल दिया हो गया। तो राइटिंग इसका आंसर बनता है। क्या आंसर बनता है इसका? राइटिंग। कि पहले आपके पास कोई आइडिया आया किसी बात, किसी टॉपिक पे लिखने के लिए, उसको ऑर्गेनाइज किया, उसका ड्राफ्ट बनाया, उसको जो है रफली लिखा, फिर उसमें एडिटिंग की, फिर उसको रिवाइज किया, दोबारा उसको सही से लिख के रिवाइज किया। इसी को बोलते हैं राइटिंग स्किल्स में रिफ्लेक्ट होती है ये चीज़ें। राइटिंग स्किल्स की जो है प्रोसेस है ये। अरे भाई अच्छा चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आओ, 148, ये दोबारा कैसे रिवाइज हो गया? हाँ 148 आओ। टीचर्स हेल्प लर्नर्स, बताओ 148, teachers help learners construct their knowledge in English by, क्या बनेगा आंसर बनाओ। जो टीचर्स हैं वो हेल्प करते हैं लर्नर्स की, उनको उनकी जो नॉलेज है इंग्लिश में उनको कंस्ट्रक्ट करने के लिए। बताओ भाई, 5 सेकेंड्स you have, 10 seconds. देखते हैं कितने स्टूडेंट्स, कितने क्वेश्चंस रह गए, 2 क्वेश्चंस और रह गए इसके बाद, इसके बाद 2 क्वेश्चंस और हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्या बना इसमें, जैसे हमने बोला giving the learners a lot of assignments and projects that will lead to much practice. ना, अगर टीचर को उनकी जो लैंग्वेज की को कंस्ट्रक्ट करना है तो उन्हें बहुत सारे असाइनमेंट दे दो, नहीं ऐसा थोड़ी होता है। फिर आ गया giving extensive language drills in which learners practice language items mechanically, correcting every mistake a learner makes and giving ना ना उसकी हर एक मिस्टेक नहीं, enabling them to see the relationship between, हाँ ये बात ठीक है। तो टीचर जो उनकी कंस्ट्रक्ट जब नॉलेज करवाता है, कंस्ट्रक्टिव नॉलेज कौन सी नॉलेज होती है कि जब बच्चे के पास पहले से जो नॉलेज है और जो टीचर अब नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है, उन दोनों के बीच में रिलेशन बच्चा खुद से ढूंढ सके, उन दोनों नॉलेजेस को जोड़ के सीख सके, उसे बोलते हैं नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करना। कंस्ट्रक्ट करने का मतलब क्या होता है, किसी चीज को बनाना।
तो जो बच्चे के पास पहले से चीजें हैं, जो पहले से उसके पास ज्ञान है और जो टीचर ने उसको ज्ञान दिया, दोनों को मिला जुला के जब बच्चा एक कंस्ट्रक्ट करता है कि हाँ मेरे पास ये बात आई समझ के, उसे बोलते हैं कंस्ट्रक्ट नॉलेज। तो टीचर लर्नर्स की हेल्प करते हैं कंस्ट्रक्ट नॉलेज में, enabling them to see the relationships between the prior knowledge and the new knowledge. मतलब कि जो उसको जो है बच्चे को बता के कि जो आपके पास पहले नॉलेज है और जो मैंने ये बातें आपको बताई, इन दोनों में रिलेशंस देखो, दोनों को समझो, कोशिश करो और उससे बच्चे क्या समझ सकते हैं, एनेबल करना उनको प्रायर और न्यू नॉलेज से। चलो 149 बताओ, 149 बताओ। Reading for comprehension can be best achieved through, जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है वो बच्चे को सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से कैसे सिखाया जा सकता है, कौन सा ऐसा तरीका है? तो मेरे हिसाब से helping learners speak words, reading की बात है तो स्पीक वर्ड्स वाला तो गया, ऑप्शन सी का colour. Asking children to read the text aloud, ना ये भी नहीं है। Teaching learners to run a finger और पेंसिल, नहीं नहीं ये तो होता ही नहीं है। Learners reading silently and asking comprehension questions, बिल्कुल रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, अब बच्चे को कॉम्प्रिहेंड करवाना है, आप लोगों को कॉम्प्रिहेंशन करवाना है, एक बड़े बड़े पैराग्राफ्स को देना है, तो आप रीड अलाउड थोड़ी कराओगे, आप उसको क्या बोलोगे, उसको कहोगे बच्चे को, आंसर बनेगा इसका डी, कि लर्नर्स रीडिंग साइलेंटली, कि लर्नर जो है साइलेंटली रीड करें और उनसे जो है कॉम्प्रिहेंशन के बेस पे आप उनसे क्वेश्चंस पूछोगे, उनको जो है पढ़ने के लिए दोगे। रीडिंग क्वेश्चन का मतलब क्या है, reading for comprehension can be best, comprehension जो रीडिंग है उसको कैसे बेस्ट अचीव किया जा सकता है, ल-, बच्चों को साइलेंटली रीड करने के लिए कुछ देना और उसको पूछना उस पर क्वेश्चंस। और आज की क्लास का लास्ट सवाल आप सभी के सामने, चलो दिख ही रहा है सवाल वैसे तो, पर लास्ट सवाल आप सभी के सामने। चलो, a text book describes a domestic scene, एक टेक्स्ट, टेक्स्ट, टेक्स्ट बुक है, एक, अ, किताब है जिसमें एक डोमेस्टिक घर का सीन, मतलब कि घरेलू कोई एक सीन दिखाया गया है, जिस सीन में क्या कहा गया है, which shows the father cooking, एक जो फादर है वो कुकिंग कर रहे हैं किचन में, the mother coming home from work, माँ जो है, अ, बाहर ऑफिस से घर, अ, ऑफिस से घर पे आ रही है, और जो उनका लड़का है, बच्चा है, वो क्या कर रहा है, स्विंग, वो क्या कर रहा है, मतलब कि कुछ बुन रहा है, क्या कर रहा है, कुछ बुन रहा है, कुछ, अ, बना रहा है, है ना, निटिंग कर रहा है। तो what is the concept conveyed, ये कॉन्सेप्ट बच्चे के दिमाग में क्या चीज शो करता है, बच्चे को क्या चीज सिखाता है ये कॉन्सेप्ट, कि जो है उसके पिताजी तो कि-, किचन में काम कर रहे हैं, एक माँ जो है ऑफिस से घर आ रही है, और एक लड़का जो है क्या कर रहा है, कुछ बुन रहा है या फिर कुछ सील रहा है। क्या ये लेबर शो कर रहा है? नहीं। क्या ये वर्क इज वर्शिप शो कर रहा है कि काम ही पूजा है? नहीं। Division of labour and among sexes? नहीं। ये सब कर रहा है रिमूविंग जेंडर बायस। क्या शो कर रहा है ये? रिमूविंग जेंडर बायस। इससे बच्चे के अंदर जेंडर बायस जो है वो खत्म हो जाएगा। जेंडर बायसनेस जो होती है बच्चे के अंदर वो बिल्कुल क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, पक्षपात। क्यों? जब वो देखेगा कि यार फादर कुकिंग कर रहे हैं, इसका मतलब जो मेंस भी कुकिंग कर सकते हैं, मम्मी ऑफिस से घर पे आ रही है, इसका मतलब जो है विमेंस भी ऑफिस जा सकती हैं, ऑफिस में काम करती हैं, है ना, उसको ये, ये नहीं होगा। लड़का होके कुछ सील रहा है, इसका मतलब सीलना, कोई कपड़े सीलने का मतलब ये नहीं है कि कोई लड़की ही कपड़े सीलेगी, तो वो बच्चा क्या सीखा, जेंडर बायस को रिड्यूस कर देगा अपनी लाइफ से। तो ये रिमूविंग जेंडर बायस का जो है सीन है। इससे बच्चे के अंदर ये नहीं आएगा कि जो मेल है वही ऑफिस जाते हैं, फीमेल ही खाना बनाती है, फीमेल ही सीलती है, कुछ काम करती है, तो ये चीजें, तो ये रिमूविंग जेंडर बायस वाला ऑप्शन बनेगा, ऑप्शन नंबर सी, ये इस चीज को डिपिक्ट करती है। तो मेरे हिसाब से आज वाली क्लास में हम लोगों ने ये सारे के सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। कहाँ से कहाँ तक थे हमारे पास, अ, 121 से लेके और जितने 30 क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए, वन, वन फिफ्टी तक किए ना, 121 ही था फर्स्ट क्वेश्चन, मैंने देखने दो, हाँ 121 से। तो हम लोगों ने आज 30 क्वेश्चंस डिस्कस किए भाई ये हमने। और आई होप कि अगर आप लोग बने रहोगे, जुड़े रहेंगे हम लोग, तो हम लोग जब तक एग्जाम आएगा आप लोगों का, उससे पहले हमारी ये प्रॉमिस है आप सभी से, New Lakshya Academy बिल्कुल आपका एंड तक साथ देगा और एग्जाम को फोड़ना है हमें, एग्जाम फोड़ देंगे, ये याद रखना। बिल्कुल एक एक क्वेश्चन वहां पे, चाहे ईवीएस का हो, सोशल साइंस का हो, इंग्लिश में सबसे ज्यादा बच्चे जो है बार बार इसमें, अ, पजल होते हैं। किसमें पजल होते हैं? इसमें क्या नाम है, पैराग्राफ्स में, कॉम्प्रिहेंशन वाले पैराग्राफ्स में। और बहुत सारे टीचर्स क्या करते हैं भाई, कॉम्प्रिहेंशन वाला छुड़वा देते हैं उनको, सीधा सीधा मेन मेन क्वेश्चंस। नहीं भाई, यहाँ आपको ये कॉम्प्रिहेंशन भी सॉल्व करवाए जाएंगे और 30 में से 30 लाने का प्रॉमिस है ये, आपके 30 आउट ऑफ 30 आएंगे, 100% ये गारंटी है। लगातार आप लोग बस इन क्लासेस को देखते रहना, ठीक है, और <clears throat> जो है क्लासेस को शेयर करते रहो, सो डेट आपके जो फ्रेंड्स हैं, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं वो भी इस चीज़ को जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसका बेनिफिट उठा सके कि भाई ये क्लास सोल्व करवाई जा रही है और इनके आंसर सही तरीके से आपको समझाए जा रहे हैं। मैं चाहता तो हम ऐसे भी कर सकते थे, आए बस फटाफट भाई इसका ये आंसर बनेगा, इसका आंसर बनेगा, 10 मिनट में क्लास खत्म, बट नहीं, we are just giving one and one, one and half hour to you, just because so that you can just get the knowledge, you get the knowledge और so that you can understand the detailed answer. आपको बिल्कुल डिटेल्ड आंसर समझ में आए कि उसका आंसर वो है क्यों, ऐसा नहीं है कि बस हाँ आंसर है, ठीक है। तो आज वाली क्लास इतनी रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद।